नमस्कार, Godda jhar News में आप सबों का स्वागत है। आइए जानते हैं झारखंड की मुख्य बड़ी खबरों को।
झारखंड लोक सेवा आयोग ने जारी किया संशोधित परीक्षा कैलेंडर, दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक होगी आठ परीक्षाएं। झारखंड लोक सेवा आयोग ने संशोधित परीक्षा कैलेंडर जारी कर दिया है। इसमें दो हज़ार इक्कीस में होने वाली सभी परीक्षाओं को शामिल किया गया है। लॉकडाउन की वजह से पिछले साल जारी परीक्षा कैलेंडर को दो बार संशोधित करना पड़ा था। जे पी एस सी की ओर से जारी संशोधित परीक्षा और इंटरव्यू कैलेंडर में सातवीं से दसवीं संयुक्त सिविल सेवा की प्रारंभिक परीक्षा दो मई से, मुख्य परीक्षा सितंबर के चौथे सप्ताह और इंटरव्यू पंद्रह से पच्चीस दिसंबर के बीच निर्धारित की गई है। ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन का भारत बंद आज, रांची में न सामान आएंगे और न ही जाएंगे, लोडिंग अनलोडिंग भी रहेगी बंद। व्यापारिक संगठन Confederation of All India Traders की ओर से छब्बीस फरवरी यानी आज शुक्रवार को भारत बंद का आह्वान किया गया है। सी ए टी की इस बंद को रांची गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने भी अपना समर्थन दिया है। इससे रांची सहित पूरे राज्य में गुड्स की सप्लाई शुक्रवार को ठप रहेगी। सुनील सिंह चौहान ने बताया कि शुक्रवार को रांची में लगभग पाँच सौ ट्रक गुड्स की सप्लाई बाधित रहेगी। इसमें रोजमर्रा की जरूरत की सामान शामिल है। उन्होंने बताया कि इस दौरान रांची में सामान की न ही कोई गाड़ियां आएगी और न ही यहां से कोई गाड़ी जाएगी। इसका असर लोकल ट्रांसपोर्टेशन पर भी पड़ सकता है। खबर है झारखंड के गुमला से। सुरक्षा बलों से मुठभेड़ के बाद नक्सलियों ने किया आई ई डी ब्लास्ट, सी आर पी एफ का एक जवान घायल। नक्सलियों द्वारा की गई आई ई डी ब्लास्ट की चपेट में आने से गुरुवार को सी आर पी एफ दो सौ अठारह बटालियन का एक जवान घायल हो गया। जवान के दोनों पैरों को क्षति पहुंची है। चैनपुर ब्लॉक स्थित कुड़मगढ़ थाना क्षेत्र के सिविल रोडंग गांव के जंगल में यह आई ई डी ब्लास्ट हुआ। विस्फोट तब हुआ जब जिला पुलिस और सी आर पी एफ के जवान नक्सलियों से मुठभेड़ के बाद सर्च ऑपरेशन चला रहे थे। घायल जवान को हेलीकॉप्टर की मदद से रांची लाया गया और मेडिका अस्पताल में भर्ती कराया गया है। खबर है झारखंड के खूंटी से। झारखंड के खूंटी में महिला पुलिस अधिकारी घूस लेते पकड़ी गई। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो यानी ए सी बी की टीम ने महिला पुलिस अधिकारी को गिरफ्तार किया। खूंटी की महिला थाना प्रभारी मीरा सिंह को पंद्रह हजार रुपये घूस लेते गिरफ्तार किया गया है। बताया गया कि दुष्कर्म के एक मामले में आरोपित को बचाने के लिए महिला थाना प्रभारी ने पचास हजार रुपये की रिश्वत मांगी थी, जिसमें पहले किस्त में पंद्रह हजार की मांग की थी और रिश्वत लेते ही दबोची गई। झारखंड के कुल कोरोना एक्टिव केस का सत्तावन दशमलव पाँच फीसद सिर्फ रांची में ही।
देश के कुछ राज्यों में कोरोना वायरस ने दोबारा पैर फैलाना शुरू कर दिया। एक्टिव केस के बढ़ते ग्राफ ने राज्य सरकार की चिंता बढ़ा दी है। इसे देखते हुए झारखंड सरकार ने भी कोरोना की जांच दर को बढ़ाने का निर्देश दिया। झारखंड सरकार की चिंता बढ़ना लाजमी भी है। चौबीस फरवरी की सुबह तक राज्य में कुल चार सौ सैंतालीस एक्टिव केस दर्ज किए गए। इनमें दो सौ सत्तावन एक्टिव केस सिर्फ रांची जिले में, जो कि सत्तावन दशमलव पाँच फीसदी माना जाता है। वहीं पूर्व सिंहभूम में कुल एक्टिव केस साठ है, जो एक्टिव केस का तेरह दशमलव पाँच प्रतिशत है। इधर कुल एक्टिव केस का पाँच दशमलव छह फीसद लोहरदगा में, पाँच दशमलव दो फीसद गुमला से और चार दशमलव एक फीसद देवघर से है। जानकारों का कहना है कि हवाई और रेल मार्ग से यात्रा कर सैकड़ों लोग रांची होते हुए राज्य के अन्य जिलों में जाते हैं। रांची में पहले से ही एक्टिव केस की संख्या अन्य जिलों के मुकाबले अधिक है। वहीं अन्य राज्यों से लोग रांची आ रहे हैं। ऐसे में जरा सा भी लापरवाही एक्टिव केस की संख्या बढ़ा सकती है। लोगों को सख्ती से कोरोना की गाइडलाइन का पालन करना चाहिए। खबर है झारखंड के रांची से। झारखंड के युवाओं के लिए जल्द ही सेना में भर्ती के लिए कैंप का आयोजन होने जा रहा है, जिसमें राज्य के सभी जिलों से युवा भाग लेने पहुंचेंगे रांची। इस सेना भर्ती आयोजन में चयनित हुए अभ्यर्थी ही मेडिकल और लिखित परीक्षा में भाग ले पाएंगे। वहीं इसमें भाग लेने के लिए अभ्यर्थियों को अपना एडमिट कार्ड के साथ मूल दस्तावेज भी लाना अनिवार्य किया गया है। आप सबको बता देना चाहता हूं कि इसका आयोजन रांची के मोरहाबाद मैदान में दस मार्च दो हज़ार इक्कीस को किया जाएगा। सेना में होने वाली बहाली में पूरी तरह से सतर्कता बरतने के लिए कहा गया है, जिसके तहत जाली दस्तावेज से लेकर दलालों से भी सावधानी बरतने के लिए पूरी हिदायत दी गई है। झारखंड विधानसभा का बजट सत्र आज छब्बीस फरवरी से शुरू होने जा रहा है। बजट सत्र में हंगामे होने के आसार हैं। विपक्ष ने विकास योजना की धीमी रफ्तार, पारा शिक्षकों और अन्य संविदा कर्मियों के सेवा अस्थायीकरण की मांग, गिरती कानून व्यवस्था, बाबूलाल मरांडी को नेता प्रतिपक्ष नहीं बनाए जाने और चालू वित्त वर्ष में बजट राशि नहीं खर्च होने के मुद्दे को जोर शोर से उठाने की रणनीति बनाई है। वहीं सत्ता पक्ष की ओर से भी विपक्ष की धार को कमजोर करने की रणनीति बनाई गई है, जबकि सरकार ने पक्ष विपक्ष के सभी सदस्यों को संवेदनशीलता के साथ जवाब देने तथा समस्या के समाधान का भरोसा दिलाया है। जब कांग्रेस के हो गए हैं प्रदीप और बंधु तिर्की, तो मरांडी को नेता प्रतिपक्ष मानने से क्यों इनकार करने हैं? झारखंड में आगामी बजट सत्र को लेकर बुधवार को विधानसभा अध्यक्ष ने बैठक बुलाई। इस बैठक में एक बार फिर नेता प्रतिपक्ष का मुद्दा उठा। बैठक के बाद विपक्षी दल के मुख्य सचेतक बीजेपी विधायक बिरंजी नारायण ने कहा कि बंधु तिर्की और प्रदीप यादव को कांग्रेस का नेता माना जा सकता है, तो बाबूलाल मरांडी को बीजेपी के नेता मानते हुए क्यों इनकार किया जा सकता है और उसे मानते हुए नेता प्रतिपक्ष का दर्जा भी दिया जाए।
झारखंड के पूर्व सी एम रघुवर दास ने समर्पण निधि में डेढ़ लाख का किया सहयोग, बोले श्री राम मंदिर निर्माण से भव्य एवं दिव्य भारत का होगा उदय। अयोध्या में भव्य श्री राम मंदिर निर्माण के लिए जमशेदपुर शहर के सभी लोग समर्पण निधि में बढ़ चढ़कर अपना सहयोग दे रहे हैं। श्री राम मंदिर निर्माण के समर्पण निधि अभियान में बुधवार को भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र अयोध्या में बन रहे भव्य श्री राम मंदिर निर्माण के लिए डेढ़ लाख रुपए का डिमांड ड्राफ्ट सौंप समर्पण निधि में सहयोग किया। खबर है झारखंड के गढ़वा से। झारखंड के गढ़वा में स्वास्थ्य विभाग की बड़ी लापरवाही सामने आई है। यहां आदिम जनजाति की एक नहीं चार चार महिलाओं का नसबंदी ऑपरेशन कर दिया गया, वो भी पूरी तरह फर्जी तरीके से। आप सबको मैं बता देना चाहता हूं कि केंद्र सरकार ने इन जातियों की महिलाओं के नसबंदी ऑपरेशन पर रोक लगाकर रखी है ताकि इनकी संख्याओं को बढ़ाया जा सके, लेकिन गढ़वा में चंद रुपए के लालच में स्वास्थ्य विभाग ने ये बड़ी गलती की है। आपसी कलह से जूझ रही झारखंड कांग्रेस का रुख साफ, बजट सत्र के दौरान देगी हेमंत सरकार का साथ। झारखंड में पार्टी अंतर्विरोध और सांगठनिक कलह का सामना कर रही कांग्रेस अपनी अस्तित्व को बचाने की कोशिश में जुटती नजर आ रही है। विधानसभा बजट सत्र में से पहले कांग्रेस विधायक दल की बैठक में पार्टी ने सरकार में गठबंधन को अटूट बताया और हेमंत सरकार के हर फैसले का साथ खड़ा रहने को लेकर स्टैंड साफ किया। दरअसल इन दिनों प्रदेश कांग्रेस सांगठनिक अंतर्विरोध से जूझ रही है। संगठन में ही प्रदेश कार्यकारिणी के कई वरीय नेता खुलकर पार्टी बैठक में एक दूसरे का विरोध कर रहे हैं, जिससे संगठन संगठन से बाहर और सरकार में गलत संदेश जा रहा है। झारखंड के रांची में जल समस्या से निपटने के लिए रांची नगर निगम तैयार। गर्मी से पहले शहर के कई वार्डों में लगेगी नई बोरिंग और वाटर होस्टिंग। नगर निगम बोर्ड की बैठक बुधवार को निगम सभागार में हुई। इसमें गर्मी में होने वाले जल संकट के समाधान की तैयारियों पर चर्चा हुई। मेयर आशा लकड़ा ने कहा कि पंद्रहवें वित्त आयोग की राशि से सभी तिरपन वार्ड में नए बोरिंग और वाटर होस्टिंग कराई जाएगी। जिस वार्ड में बोरिंग होगी वहां सोकपीट का निर्माण भी कराया जाएगा। सोकपीट का निर्माण पानी की बर्बादी रोकने तथा भूगर्भ जल स्तर बनाए रखने के लिए किया जाएगा। इसके अलावा सभी वार्ड के सार्वजनिक स्थानों पर पांच पांच वाटर होस्टिंग का भी निर्माण होगा। खराब पड़े बोरिंग और हैंडपंप मार्च तक ठीक कराए जाएंगे। नई बोरिंग के लिए भी पार्षदों से सूची मांगी जा रही है। युवाओं, व्यापारियों, महिलाओं की निगाह बजट पर, रोजगार, सुरक्षा, शिक्षा पर फोकस। झारखंड सरकार की ओर से अपना बजट पेश किया जाना है। इसको लेकर विभागीय स्तर पर प्रक्रिया लगभग पूरी कर ली गई। राज्य सरकार के बजट पर समाज के अलग अलग वर्गों की निगाहें लगी हैं। युवाओं, व्यापारियों, महिलाओं, अधिवक्ताओं की अपनी अलग अलग मांग है। राज्य के वित्त मंत्री पहले ही घोषणा कर चुके हैं कि जनता पर कोई अतिरिक्त टैक्स नहीं लगाया जाएगा। ऐसे में लोगों की उम्मीद सुरक्षा, शिक्षा और रोजगार जैसे क्षेत्रों में उठाए जाने वाली नए कदम पर लगी है। वर्तमान में महंगाई की मार से परेशान आम आदमी को राज्य सरकार के फैसले से राहत मिलने की उम्मीद है।
खबर है झारखंड के चास से, बिजली कामगार दस मार्च से करेंगे चरणबद्ध आंदोलन। झारखंड राज्य बिजली कामगार यूनियन की बैठक चास बिजली कार्यालय परिसर में प्रदेश महामंत्री रामकृष्ण सिंह की अध्यक्षता में की गई। रामकृष्णा ने कहा कि चार सूत्री मांगों पर सकारात्मक पहल नहीं किया गया तो दस मार्च से चरणबद्ध आंदोलन किया जाएगा। कई बार ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड प्रबंधन से द्विपक्षीय वार्ता भी हुई, लेकिन प्रबंधन टाल मटोल की नीति अपना रही है। बिहार में वर्ष दो हज़ार सत्रह में ही छह प्रतिशत ऊर्जा भत्ता दिया जाता है, लेकिन झारखंड सरकार केवल आश्वासन दे रही है। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि राज्य के बी टी टी का नहीं होगा स्थानांतरण। राज्य के विभिन्न जिलों में स्वास्थ्य सेवा के तहत कार्य कर रहे बी टी टी का फिलहाल स्थानांतरण नहीं होगा। यह बातें झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने गुरुवार को झरिया, धनबाद और राज्य के विभिन्न क्षेत्रों से पहुंचे बी टी टी प्रतिनिधि मंडल से कही। यह जानकारी देवघर के बी टी टी अभिषेक ठाकुर ने दी। प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व निरसा के पूर्व विधायक अरूप चटर्जी कर रहे थे। बी टी टी अभिषेक ने कहा कि अप्रेजल के नाम पर राज्य के बी टी टी को कार्यमुक्त करने व स्थानांतरण के खिलाफ पूर्व विधायक अरूप चटर्जी के नेतृत्व में राज्य भर के बी टी टी स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता से मिलकर अपनी फरियाद बुधवार को रखी थी। बन्ना गुप्ता खुद प्रतिनिधि मंडल से आकर मिले, उनकी समस्या सुनी और विभाग के एम डी को गुरुवार को बुलाकर बातचीत कर समस्या का समाधान करने की बात कही थी। बंध्याकरण और नसबंदी के लिए सरकार ने लिया है बड़ा फैसला। परिवार कल्याण कार्यक्रम के तहत बंध्याकरण ऑपरेशन फेल होने पर अब लाभुकों को मुआवजे के रूप में साठ हजार रुपये मिलेंगे। वहीं सात दिनों के अंदर लाभुक की मृत्यु होने पर चार लाख रुपए उसके आश्रित को मिल सकेंगे। परिवार नियोजन ऑपरेशन कराने वालों के लिए पहले यह राशि क्रमशः तीस हजार तथा दो लाख रुपए ही था। दरअसल परिवार कल्याण कार्यक्रम में मुआवजा का प्रावधान अभी तक राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान के तहत दिया जा रहा था। अब सर्वोच्च न्यायालय के आदेश पर जितनी राशि राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान से दी जाएगी, उतनी ही मुआवजा राशि राज्य सरकार अलग से भी देगी। इसे लेकर स्वास्थ्य विभाग ने प्रस्ताव तैयार किया है। इस पर कैबिनेट की स्वीकृति ली जाएगी। खबर है झारखंड के साहिबगंज से। भाजपा नेता सूर्या हंसदा को गिरफ्तार करना साहिबगंज जिले के बरहरवा एस डी पी ओ पी के मिश्रा को महंगा पड़ा। पुलिस जब गिरफ्तार कर लौट रही थी तो भीड़ ने घेर लिया। भीड़ ने पुलिस टीम पर हमला कर दिया। एस डी पी ओ की जमकर पिटाई भी की, सिर फट गया। इलाज के दौरान सिर में आठ टाके लगे हैं। एस डी पी ओ के चालक पिंटू का भी हाथ टूट गया है। दो अंगरक्षक भी घायल हुए हैं। इतना ही नहीं, भीड़ एस डी पी ओ की बैग भी ले गई, जिसमें अट्ठाईस चक्र गोली और पचास हजार रुपये थे। भीड़ के हमले के बाद भाजपा नेता भाग निकले। इस मामले में पुलिस ने बोरियो थाना में प्राथमिकी भी दर्ज की है। एस डी पी ओ के अंगरक्षक बचाव में फायरिंग करना चाहते थे, लेकिन भीड़ को देखते हुए एस डी पी ओ ने इसकी अनुमति नहीं दी।
झारखंड में एक मार्च से आम आदमी को लगेगा कोरोना का टीका, बुजुर्गों को सबसे पहले। झारखंड में एक मार्च से बुजुर्गों का टीकाकरण शुरू होगा। इस तिथि से साठ साल तथा इससे अधिक आयु के लोगों को पहली डोज का टीका लगाया जाएगा। साथ ही पैंतालीस वर्ष से अधिक उम्र वाले वैसे लोगों का भी पहली डोज का टीकाकरण शुरू होगा जो गंभीर बीमारियों से जूझ रहे हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने बुधवार को राज्य के पदाधिकारियों के साथ हुई वीडियो कॉन्फ्रेंस में इसके लिए सभी आवश्यक कार्रवाई करने के निर्देश दिए। साथ ही कोरोना टीकाकरण में गति लाने तथा एक मार्च से पहले सभी हेल्थ केयर वर्कर्स तथा फ्रंटलाइन वर्कर्स का टीकाकरण पूरा करने को कहा।
इसके साथ ही आज के समाचारों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।